Anokhe jurm। मुरादाबाद से करीब 30 किलोमीटर दूर एक कस्बा है कांट। उसी कस्बा के मोहल्ला पट्टीवाला के रहने वाले कपड़ा कारोबारी इदरीस 11 जनवरी 2018 को प्रतापगढ़ और सुल्तानपुर के कारोबारियों से पेमेंट लेने के लिए घर से निकले, लेकिन फिर उसके बाद वो कभी घर नहीं लौटे। आखिर क्या हुआ था उनके साथ? वह खुद कहीं चले गए या फिर किसी हादसा का शिकार हो गए या किसी की साजिश का निशाना बन गए? आइए जानते हैं सब कुछ डिटेल के साथ आज की इस सनसनीखेज कहानी में। दरअसल इदरीस की कांठ में ही कपड़ों की सिलाई की फैक्ट्री है। उनकी फैक्ट्री में सिले कपड़े कई शहरों के कारोबारियों को थोक में सप्लाई होते हैं। 11 जनवरी को वो घर से ये कहकर निकले कि वो प्रतापगढ़ और सुल्तानपुर के कारोबारियों से पेमेंट लेने जा रहे हैं। जब भी वो पेमेंट के लिए टूर पर जाते, फ़ोन द्वारा अपने परिवार के कांटेक्ट में रहते थे। लेकिन इस दफ़ा घर से निकलने के कई दिन बाद भी जब उनका कोई फ़ोन नहीं आया तो उनकी पत्नी कनीज़ा ने बड़े बेटे शहजाद से पति को फ़ोन कराया तो इदरीस का फ़ोन स्विच ऑफ मिला। शहजाद ने अपने अब्बू को कई बार फ़ोन मिलाया, लेकिन हर बार फ़ोन बंद ही मिला। अब घर वाले परेशान हो गए। इदरीस की फैक्ट्री के रिकॉर्ड में उन सारे कारोबारियों के नाम पते वो फ़ोन नंबर दर्ज थे जिनके यहाँ फैक्ट्री से तैयार माल जाता था। चूँकि इदरीस प्रतापगढ़ और सुल्तानपुर के लिए निकले थे, इसलिए शहजाद ने प्रतापगढ़ और सुल्तानपुर के कारोबारियों को फ़ोन करके अपने अब्बू के बारे में पूछा। कारोबारियों ने शहजाद को बताया कि इदरीस उनके पास आए तो थे, लेकिन वो पेमेंट लेकर वापस चले गए। ये भी पता चला कि दोनों कारोबारियों ने इदरीस को पाँच लाख रुपए दिए थे। ये जानकारी मिलने के बाद इदरीस के घर वाले और ज़्यादा परेशान हो गए। शहजाद ने जान पहचान वाले सभी लोगों को फ़ोन करके इदरीस के बारे में पूछा, लेकिन उनके बारे में कोई जानकारी नहीं मिली। अब कनीज़ा, जो कि इदरीस की बीवी थी, अपने बेटे शहजाद के साथ प्रतापगढ़ थाने पहुंच गई। वहां के एसपी से मुलाकात कर उन्होंने अपने पति के गायब होने की बात बताई। एसपी ने इदरीस का फ़ोन सर्विलांस पर लगवा दिया। इससे उसकी अंतिम लोकेशन अमरोहा ज़िले के गांव रायपुर कलां की पाई गई। ये गांव अमरोहा देहात थाने के अंतर्गत आता है। प्रतापगढ़ पुलिस ने कनीज़ा को अमरोहा देहात थाने में संपर्क करने की सलाह दी। 30 जनवरी 2018 को शहजाद और कनीज़ा थाना अमरोहा देहात पहुंचे। उन्होंने इदरीस के गुम होने की जानकारी एसएचओ धर्मेंद्र सिंह को दी। एसएचओ ने शहजाद की तरफ से उसके पिता की गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कर ली। शहजाद ने शक जताया कि उसके पड़ोस में रहने वाली फरीदा और उसके पति आरिफ ने ही उसके पिता को कहीं गायब किया है। चूँकि मामला एक कारोबारी के गायब होने का था, इसलिए एसएचओ ने इसकी सूचना एसपी सुधीर यादव को दे दी। सुधीर यादव ने सीओ मोनिका यादव के नेतृत्व में एक जांच टीम गठित की।
पुलिस ने सबसे पहले इदरीस के मोबाइल फ़ोन की कॉल डिटेल्स निकलवाई। कॉल डिटेल्स से पता चला कि 13 जनवरी को इदरीस के मोबाइल पर फरीदा नाम से करीब 50 कॉल की गई थी। फरीदा नाम ये औरत वही औरत थी जो इदरीस के पड़ोस में रहती थी और शहजाद ने भी फरीदा और उसके पति आरिफ पर शक जताया था। अब पुलिस भी फरीदा को शक की नज़रों से देख रही थी। पुलिस ने फरीदा और उसके पति आरिफ को पूछताछ के लिए उठा लिया। उन दोनों से पुलिस ने सख्ती से पूछताछ की। पुलिस की सख्ती के आगे फरीदा और उसके पति ज़्यादा देर तक टिक नहीं पाए। उन्होंने इदरीस के कत्ल का एतराफ़ी jurm कर लिया और बताया कि उन्होंने इदरीस की लाश को बशीरा के आम के बाग में दफन कर दी है। ये जानकारी पाकर एसपी सुधीर थाना अमरोहा देहात पहुँचे। उनकी मौजूदगी में एसएचओ धर्मेंद्र सिंह ने रायपुर कला निवासी बशीरा के आम के बाग में खुदाई कराई तो इदरीस की लाश करीब पाँच फीट नीचे दबी मिली। पुलिस ने लाश कब्जे में लेकर ज़रूरी कार्रवाई के बाद पोस्टमार्टम के लिए भेज दी। अब सवाल ये था कि आखिर फरीदा और आरिफ ने इदरीस का कत्ल किया क्यों? पूछताछ के दौरान आरिफ और फरीदा ने इदरीस की हत्या की जो कहानी बताई वो काफ़ी चौंकाने वाली थी। दरअसल इदरीस की कपड़ा फैक्ट्री में फरीदा सिलाई का काम करती थी। उसका पति आरिफ साइकिल मरम्मत का काम करता था। इदरीस अन्य कारीगरों के मुकाबले फरीदा का कुछ ज़्यादा ही ख्याल रखता था, साथ ही पेमेंट भी ज़्यादा देता। इसकी वजह थी उसके दिल में फरीदा के लिए चाहत। धीरे धीरे फरीदा को भी इसका एहसास हो गया और दोनों के बीच प्रेम संबंध बन गए। इदरीस और फरीदा दोनों ही बाल बच्चों वाले थे। जहां इदरीस के पांच बच्चे थे, वहीं फरीदा भी दो बच्चों की मां थी। लेकिन उन दोनों के सर पर इश्क का भूत सवार था। करीब डेढ़ साल से दोनों के बीच नाजायज़ संबंध चले आ रहे थे। इसी बीच फरीदा एक और बेटे की मां बन गई। इदरीस उसको अपना बेटा बताता था। इदरीस चाहता था कि फरीदा उससे निकाह कर ले। वो फरीदा पर निकाह करने का दबाव भी बना रहा था। दूसरी तरफ इदरीस और फरीदा के प्रेम संबंधों की जानकारी पूरे मोहल्ले को थी। फरीदा के पति आरिफ ने भी उसे बहुत समझाया कि वह इदरीस से मिलना बंद कर दे, उसकी वजह से उसकी बहुत बदनामी हो रही है, लेकिन फरीदा अनसुनी कर देती। इधर इदरीस के पिता ने भी इदरीस को समझाया कि क्यों वो अपने परिवार और कारोबार को बर्बाद करने पर तुला है, फरीदा को भूलकर परिवार पर ध्यान दो। लेकिन इदरीस फरीदा के प्रेम जाल में ऐसा फंसा था कि उसे छोड़ने को तैयार नहीं था। उसके सिर पर एक ही धुन सवार थी कि फरीदा अपने पति से तलाक लेकर उससे निकाह कर ले, पर फरीदा ऐसा करने से मना कर रही थी। उसका कहना था कि जैसा चल रहा है वैसे ही चलने दो। घटना के करीब पंद्रह दिन पहले जब रात में फरीदा के पास इदरीस का फ़ोन आया तो उसकी घंटे से आरिफ की आँख खुल गई।
फरीदा लिहाफ के अंदर से ही इदरीस से बात करने लगी। रात के सन्नाटे में आरिफ को इदरीस की भी आवाज़ साफ सुनाई दे रही थी। इदरीस फरीदा से कह रहा था कि वो अपने पति आरिफ को ठिकाने लगा दे, वो इस काम में उसकी पूरी मदद करेगा। उसके बाद हम दोनों निकाह कर लेंगे। अपनी हत्या की बात सुनकर आरिफ के होश उड़ गए। उसने उस समय बीवी से कुछ भी कहना मुनासिब नहीं समझा। सुबह होते ही उसने इस बारे में फरीदा से बात की तो वो झूठ बोलने लगी। इस बात पर दोनों में नोक-झोंक भी हुई। इसके बाद किसी तरह से आरिफ ने परिवार और बच्चों का वास्ता देकर फरीदा को समझाया और बोला कि देखो, इदरीस एक गिरा हुआ आदमी है, वो अपने फ़ायदे के लिए तुम्हें भी मरवा सकता है। अब तुम खुद सोचो, तुम यहाँ रहोगी या इदरीस के साथ। फरीदा ने आरिफ के साथ रहने का फैसला कर लिया। इधर आरिफ सोच रहा था कि आज नहीं तो कल इदरीस उसके लिए खतरनाक साबित हो सकता है। उसने वही चाल चलने की सोची जो इदरीस चलने वाला था। इस काम में उसने फरीदा को भी शामिल कर लिया। फरीदा ने 11 जनवरी को आरिफ को बताया कि इदरीस पेमेंट लेने शहर से बाहर जा रहा है। इस पर आरिफ ने उससे कहा कि किसी बहाने से उसे यहाँ बुलाओ, बाकी मैं देख लूँगा। इस काम में आरिफ ने अपने साले फरियाद को भी शामिल कर लिया। उधर इदरीस 13 जनवरी को कारोबारियों से करीब पाँच लाख रुपये लेकर कांट वापस लौट रहा था। सफ़र में उसने अपना फ़ोन साइलेंट मोड पर लगा दिया था। इधर फरीदा उसे लगातार फ़ोन कर रही थी। कांट पहुंचने पर इदरीस ने जब अपना मोबाइल चेक किया तो फरीदा की लगभग 50 मिस्ड कॉल देखकर चौंक पड़ा। इदरीस ने तुरंत फरीदा को फ़ोन लगाया। इधर साजिश पहले से तैयार थी। फरीदा ने उसे बताया कि वो कांट बस अड्डे पर पहुंचे, मैं आरिफ से तलाक ले रही हूँ, इस सिलसिले में तुमसे बात करनी है। मैं भी बस अड्डे पर पहुंच ही रही हूँ। उसकी बात सुनकर इदरीस खुश हो गया और बोला, बस मैं कुछ देर में बस अड्डे पर पहुंच रहा हूँ। इदरीस जब बस अड्डे पर पहुंचा तो फरीदा अपने पति आरिफ के साथ वहां पहले से मौजूद थी। हाल अहवाल के बाद फरीदा बोली, रायपुर खास गांव में मेरे भाई के यहाँ खाने का इंतज़ाम है, चलो वहीं चलते हैं, वहीं पर बात होगी। इदरीस खाने पीने का शौकीन था और कभी-कभी शराब भी पी लिया करता था। उस वक्त भी वह थोड़ा बहुत नशे में था। वह तुरंत फरीदा के साथ जाने को तैयार हो गया। जब वो गांव पहुंचे तो फरीदा के भाई ने इदरीस का गर्मजोशी से इस्तकबाल किया। इदरीस को भनक तक नहीं लगी कि उनके इरादे खतरनाक हैं। थोड़ी बातचीत के बाद इदरीस ने शराब पीने की इच्छा जताई। इस पर फरियाद ने कहा कि ये सब घर पर मुमकिन नहीं, चलो कांट बस अड्डे पर चलते हैं, वहाँ पर शराब का ठेका है। आरिफ और इदरीस फरियाद की मोटरसाइकिल पर बैठकर कांट बस अड्डे पहुंचे। वहां से उन्होंने शराब और पकौड़े खरीदे। आरिफ बोला, चलो किसी बाग में बैठकर पीते हैं, वहीं बात भी हो जाएगी। तीनों बशीरा के आम के बाग में पहुंचे। पीने पिलाने का दौर शुरू हुआ। योजना के अनुसार आरिफ और फरियाद ने तो कम पी, लेकिन इदरीस को कुछ ज़्यादा ही पिला दी।
इदरीस अब फुल नशे में था। आरिफ बोला, देखो इदरीस भाई, तुम पैसे वाले हो, मैं एक साइकिल मैकेनिक हूँ, गरीब आदमी हूँ, हमारा पीछा क्यों नहीं छोड़ देते? देखो आरिफ, फरीदा को तो मैं कभी नहीं छोड़ूंगा और तुम्हें एक राज की बात बताता हूँ। फरीदा को जो पाँच महीने का बच्चा है वो मेरा है, इदरीस नशे में बोला। ये सुनते ही आरिफ और फरियाद दोनों का खून खौल उठा। उन दोनों ने इदरीस के गले में पड़े मफलर से उसका गला घोट दिया, जिससे इदरीस की मौत हो गई। हत्या करने के बाद उन्होंने लाश की तलाशी ली। इदरीस के पास से उन्हें पाँच लाख रुपये और एक मोबाइल मिला। उन्होंने पैसे आपस में आधे आधे बांट लिए। फरियाद घर से फावड़ा ले आया और लाश को गहरा गड्ढा खोदकर उसमें दफन कर दी। पुलिस ने फरियाद को भी गिरफ्तार कर लिया। उनकी निशानदेही पर पुलिस ने सत्तर हज़ार रुपये, इदरीस का मोबाइल और फावड़ा भी बरामद कर लिया। पुलिस ने 11 फरवरी 2018 को उन्हें कोर्ट में पेश किया, जहां से उन्हें न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया गया। हवस की आग सबको झुलसा कर रख देती है। इस हवस की आग में तीन परिवार झुलस गए। अपने परिवार वालों के साथ खुश रहें, उनका ख्याल रखें। मिलते हूँ जल्दी एक नई क्राइम स्टोरी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।